पूर्जा मंत्री सुखराम चौधरी ने कहा है कि परदेश में बिजली की दरों में की गई कटोती सरकार के एक एतिहासिक फैंसला है जिसका परदेश में लाखो भोगताओं को लाव मिलेगा उर्जा मंत्री सुखराम चौधरी नहान में आज पत्तरकारों से बात कर रहे थे उर्जा मंत्री ने कहा कि परदेश के जीरों से 60 यूनिट बिजली की खपत करने वाले उभोगताओं को बिजली के बिल का भुकतार नहीं करना होगा इन उभोगताओं को मीटर रेंट के साथ सर्विस चार्ग भी नहीं देना होगा इस पर परदेश सरकार साथ करोड रुपए वहन करेगी और परदेश के चार लाक चालिस हजार उभोगताओं को इसका लाब मिलेगा इसके लाबा 61 से 125 यूनिट खर्च करने वाले उभोगताओं को 55 पैसे प्रती यूनिट छूट दी गई है जिस पर परदेश सरकार 70 करोड खर्च कर परदेश के साथ लाक उभोगताओं को लाब पहुंचाएगी यही नहीं परदेश के 38,000 ट्यूब वेल का इस्तिमाल करने वाले किसानों को भी बिजली की दरों में कटोटी से करोडों का लाब मिलेगा जो परदेश है ज़िए थो में थक जाल रहे हैं तो मतार पूरे बग्शक में लोगां तो चाबिनेट उड़ा है तब तक टपे माले लिए नो पशिली का लिए यही कि अन रभी चाप देना हुः ओपिशल बड़ा रागा ना रवाए मारा दड़ा है एकी बारी बोनार्स देखो जी मंत्री भी यहाँ है आपको बोला किसने के नहीं निकल दूए तुमाव आपके होते वे ठंड कहाँ अपको हम है आपको हम है आपको होते होते हैं नाइस हिमाचल प्रदेश में जब से जनता पार्टी की सरकार बनी है पिछले चार वर्से परदेश की सरकार ने बहुत सी जनक लियान कारी हो जना है उमर ठारा से पचास वर्स है उनको हमने सबसीड़ी पर लोन देने की ववस्ता सुरू करी आठ सो साठ करोड पर अभी तक इस मद्योजी सी जनक के अंतरगत 4,862 की सबसीड़ी है 7,216 लोगों को इस योजनक के अंतरगत अभी तक लाग दिया जा चुका है मुख्यमंत्रे शगर को देते हैं अभी तक लगवग 24 ओ पर इवारों को 7,41 लाग का इस योजनक के अंतरगत दिया गया है इस मद्योजी जो है अभी तक खर्च किया गया है पिछलेंग इस योजनक के आम बडिची को लाग राज़या है बहुत सी वल्टिफिक के विल्ट अभी तक रbor पर इस अच्कुणतार है आम डिची की सकार है बहुत से लाज़ आम डिची को इस सकार ने लिये है हैं बहुत से लोगों को रोज़ार पुर्वाया इसलिए और 35 से जनवरी 2022 को जो एक यहांसिक नहीं नहीं सकता हैं उसका आम एक्टी को नाम बिले वादा है आप फुर्जा मनुत्री है और